इत्तिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा मैं सिर्फ मैं यहां नहीं आया हूँ मेरे साथ पूरी हिंदी पत्रकारिता आई है जिसकी हालत हिंदी नों बेहत शर्मनाक है गणेशंकर विद्यार्थी और पीर मुनिस मुहम्मद की साहस वाली पत्रकारिता आज डरी हुई है दब्बु हो गई है अब मैं अपने विशे पर आता हूँ कि पावर अफ सिटिजन जर्लिलिजम जिस पर मुझे बोलना है यह समय नागरिक होने के इमतहान का समय है नागरिक्ता को फिर से समझने का समय है और उसके लिए लड़ने का समय है यह जानते हुए कि इस समय में नागरिक्ता पर चौताफा हमला हो रहा है और सत्ता की निगरानी और नियंतरन बढ़ता जा रहा है एक व्यक्ती और एक समून के तोर पर जो इस हमले को खुद को बचा लेगा और इस लड़ाई में माच लेगा वही नागरिक भविश्य को बेहतर समाज और सरकार की बुनियाद रखेगा दुनिया ऐसे नागरिकों के जिद से भरी हुई है नफरत के महौल और सुचनाओं के सूखे में कोई है जो इस रगिस्तान में कैक्टस के फूल की तरह खिला हुआ है रेत में खड़े पेड कभी ये नहीं सोचते कि उनके होने का मतलब क्या है जहां कहीं भी वो दूसरों के लिए खड़ा होता है ताकि दूर से दिख जाए कि यहां भी हरियाली हो सकती है जहां कहीं भी लोगतंत्र हरे मैदान से रेगिस्तान में सबवर्ट किया जा रहा है वहां आज नागरिक होने और सूचना पर उसके अधिकारी होने की लडाई थोड़ी मुश्किल जरूर हो गई है मगर अस्संभव नहीं है नागरिक्ता के लिए जरूरी है कि सुचनाओं की स्वतंत्रता और प्रमानिक्ता हो आज स्टेट सत्ता का मीडिया और इसके बिजनेस का पूरा कंट्रोल हो चुका है स्टेट का मीडिया पर कंट्रोल का मतलब है आपकी नागरिक्ता का दाईरा छोटा होना मीडिया अब सर्विलांस स्टेट का पार्ट है जो निगरानी करता है अब वो फोर्थ स्टेट नहीं है बलकि फ़र्स्ट स्टेट है प्राइबेट मीडिया और गवर्मेंट मीडिया का अंतर पूरी तरह से मिट गया है इसका काम, उपिनियन को डाइवर्सिफाई करना नहीं है, बलकि कंट्रोल करना है ऐसा भारत और दुनिया के कई देशों में हो रहा है न्यूस चैनलों के डिबेट की भाशा लगातार लोगों को उसके अपने राश्टरवाद की परिभाशा से बाहर निकालने का मौका खोशते रहती है इतिहास और सामुही की स्मृतियों को हटा कर उनकी जगा एक पार्टी का राश्टर और इतिहास लोगों पर थुपा जा रहा है मीडिया की भाशा में दो तरह के नागरिक हो गए हैं एक नैशनल है और एक एंटी नैशनल है एंटी नैशनल वो है जो सवाल करता है ऐसमती रखता है असमति लोक टंतर और नागरिकता की आत्मा है उस आत्मा पर रोज हमले होते हैं जब नागरिकता खत्रे में हो या उसका मतलब ही बदल दिया जाए तब उस नागरिकता तब उस नागरिक की पत्रकारिता कैसी होगी तब citizen journalism उस माहौल में कैसा होगा नागरिक तो दोनों हैं जो खुद को नैशनल कहता है और जो एंटी नैशनल कहा जा रहा है वो भी तो नागरिक है दुनिया के कई देश, कई देशों में ये state system जिसमें नियाई पालिका भी है और लोगों के बीच legitimize हो चुका है ये नया system फिर भी हम कश्मीर और हॉंग कॉंग के उधारन से समझ सकते हैं कि लोगों के बीच लोगतंत्र और नागरिकता की क्लासिक समझ अभी भी बची हुई है और उसके लिए वो संघर्ष कर रहे हैं आखिर क्यों हॉंग कॉंग के लोगतंत्र के लिए लड़ने वाले लाखों लोगों का सोशल मीडिया पर भरोसा नहीं रहा उन्होंने उस भाशा पर भी विश्वास नहीं किया जिसे सरकारे जानती हैं जो मुख्य मीडिया की मुख्यधारा की मीडिया की भाशा है इसलिए उन्होंने अपनी नई भाशा गढ़ी और उसमें आंदोलन की रणनीती को कम्यूनिकेट किया यह नागरीक होने की रचनात्मक लड़ाई है जो होंग कॉंग ने लड़ी होंग कॉंग के नागरीक अपने अधिकारों को बचाने के लिए उन जगों के समनांतर मुख्यधारा के मीडिया के समनांतर नई जगहें पैदा कर रहे हैं जहां लाखों लोग नए तरीके से बात कर रहे हैं नए तरीके से लड़ रहे हैं पल भर में जमा होते हैं कोई हिंसा नहीं करते हैं अपना एप बना लिया है और मेट्रो के इलक्ट्रोनिक कार्ड खरीदने की रंडिती अपनी बदल ली है फोन के सिम कार्ड का इस्तमाल बदल लिया है कंट्रोल के इन सामानों को नागरिकों ने कबार में बदल दिया है यह प्रोसेस बता रहा है कि स्टेट ने नागरिक्ता की लड़ाई अभी पूरी तरह से नहीं जीती है हौंग कॉंग के लोग सुचना संसार के अधिकारिक नेटवर्क से खुद ही अलग हो गए और अपनी लड़ाई जीत गया कश्मीर में दूसरी कहानी है वहाँ कई दिनों के लिए सुचना तंत्र को ही बंद कर दिया गया एक करोड से अधिक की आभादी फोन आभादी को सरकार ने सुचना संसार से ही अलग कर दिया इंटरनेट शटडाउन हो गया मॉबाईल फोन बंद हो गये सरकार के अधिकारी प्रेस का काम करने लगे और प्रेस के लोग सरकार का काम करने लगे क्या आप बगार कम्यूनिकेशन और इंफॉर्मिशन के सिटिजन की कलपना कर सकते हैं वो बेचेहनिया क्या होती होंगी जब अख़वार पहुँचना बंद हो जाए जब आप किसी से बोलना पाएं, अपना हाल दूसरे का ना बता पाएं, दूसरे से ना जान पाएं क्या होगा जब मीडिया जिसका काम सुचनाएं एकत्र करना है, सुचना के तमाम नेटवर्क अचानक बंद कर दिये जाएं, तब क्या होगा और मीडिया उसका समर्थन करने लगे कि ये जो हो रहा है, वो सही हो रहा है, और वो उस सिटिजन के भी खिलाफ हो जाएं, जो अपने सतर पर सूचना ला रहा है, या सिटिजन जनलिजम कर रहा है, जब में इस्ट्री मीडिया जनलिजम नहीं कर रहा है, तो ऐसी परिस्टित कि मामले में नीचले पाइदान पर हैं पाकिस्तान चीन श्रिलंका बंग्रादेश म्यानमार और भारत नीचे की रैंकिंग में ये सब पडोसी हैं पाकिस्तान में एक इलेक्टरॉनिक मीडिया रेगुलेटरी आथारिटी है जो अपने न्यूस चैनलों को जिसमें काईज कहा गया है मगर होता ये है कि ये निर्देश है इसमें बताया जा रहा है कि कैसे पंदरा अगस के दिन स्क्रीन को खाली रखना है ताकि वो कश्मीर के समर्थन में काला दिवस मना सके पाकिस्तान जिसकी समस्या का एक बड़ा कारण खुद वहबी है फिजूल की बे बे एतबारी मैं दरवाना चाहता हूँ फिजूल की बे एतबारी जहालक और बुजदिली की निशानी है गांधी जी ने कहा है एक जनवरी 1948 को दूसरी तरफ जब कश्मीर टाइम्स की अनुरादा भसीन भारत की सुप्रिम कोड जाती है तो उनके पीछे प्रेस काउंसिल इंडिया भी चला जाता है ये कहने कि कश्मीर घाटी में मीडिया पर लगे बैन का वो समर्थन करता है मेरी राए में प्रेस काउंसिल अफ इंडिया और पाकिस्तान के इलेक्टरॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथारिटी का दफ्तर एक ही बिल्डिंग में होना चाहिए इस बात पर लड़ाई हो सकती है कि प्रथम तल पर किसका दफ्तर होगा और द्वीतिय तल पर किसका दफ्तर होगा अच्छी बात ये रही कि प्रेस काउंसिल अफ इंडिया ने अपनी राय बदल ली गनीमत है कि एरिटर्स गिल्ड ओफ इंडिया ने कश्मीर में मीडिया पे लगी रोग की निंदा की थी और प्रेस काउंसिल अफ इंडिया के भी बहुत आलोचना की कि उन्हों ने ऐसा क्यों किया दोनों देशों के नागरिकों को सोचना होगा कि लोगतंत्र मजाक नहीं है वो एक सीरियस बिजनस है क्या वो बगएर सुचनाओं के सही सुचनाओ कि अपने देश के भीतर और दुनिया के किसी दूसरे देश के साथ समवाद कायम कर सकते हैं और करेंगे भी तो क्या उसमें वो विश्वस्नियता रहेगी जिसके लिए वो चाहते हैं कि महौल अच्छा हो होली नहीं है कि इधर से एक गुबारा मारा और उधर से पानी में डाल कर पानी जादा भर के रंग के नाम पर गुबारा मार दिया वैसे भारत के न्यूस चैनल आज कल परमाणू हमले के समय बचने की तैयारी का लेक्चर भी दे रहे हैं तो अपना तॉलिया भिंगा कर रखिएगा और घर में बेस्मेट बनवा लीजिए भले च्छत नहो क्योंकि आपके न्यूस चैनल हिंदुस्तान के परमाणू हमले की तैयारी सिखा रहे हैं बचने की आप हसे नहीं वो अपना काम सिरियसली कर रहे हैं अब आप इस कॉंटेक्स्ट में संदर में आज के विशय के टॉपिक को फ्रेम कर लीजिए कि में इस्ट्री मीडिया क्य या कैसी पार क्या करर रही है दुनिया वर में और उसके बीच एक स्टिजन जर्नलिदम बिना किसी पावर की खड़ा है, वो क्या कर सकता है, यह तो वही मीडिया जिस ने अपने खरचे में कटा उती के लिए सिरिगन जरनलिदम को गढाना शुरू किया जिसने आज Пूरी मीडिया को खतम कर दिया है जिस मेनिस्ट्री मीडिया ने उसी ने सिटिजन जनलिजम को क्रियेट किया इसके जरीए मीडिया ने अपने रिस्क को आउट सोर्स कर दिया मेनिस्ट्री मीडिया के भीतर सिटिजन जनलिजम और मेनिस्ट्री मीडिया के बाहर के citizen journalism दोनों अलग चीज़े हैं लेकिन जब social media के शुरुआती दौर में लोग सवाल करने लगे तो ये media, social media के खिलाफ हो गया, mainstream newsroom के भीतर, blog और website बंद किये जाने लगे, आज भी हो रहे हैं आज भी कई सारे newsroom में पत्रकारों को personal opinion लिखने की अनुमती नहीं है ये अलग बात है कि उसी दौरान बगदाद burning blog के जरीए 24 साल की छात्रा river band असल नाम इनका सारुजनिक कभी नहीं किया गया कि इराक पर हुए हमले, युद्ध और तबाही की रोज की स्थिती, blog post की शकल में आ रही थी और जिसे साल 2005 में, बगदाद burning girl blog from इराक, शिर्चक से किताब की शकल में पेश किया गया तो दुनिया के प्रमुख मीडिया संस्थानों ने माना कि जो काम सोशल मीडिया के जरीए एक लड़की ने किया वो हमारे पत्रकार भी नहीं कर पाए ये citizen journalism है, जो main stream media के बाहर हुआ है आज कोई लड़की कश्मीर में बगदाद burning की तरह blog लिख दे तो ministry media उसे anti-national बताएगा मीडिया लगातार citizen journalism के space को anti journalism के नाम पर delegitimize अवैद करने में लगा है क्योंकि उसका interest, hit, दिल्चस्पी अब पत्रकारिता में नहीं है पत्रकारिता के नाम पर media state का भागिदार है, उसका दोस्त है मेरे ख्याल से citizen journalism की कलपना का बीज इसी वक्त के लिए किया गया होगा जब media या mainstream journalism सूचना के ही खिलाफ हो जाए उसे हर वो आदमी देश के खिलाफ नजर आने लगे जो सूचना पाने के लिए संघर्ष कर रहा है mainstream media नागरिकों को सूचनाओं से वन्चित करने लगा है असमती की आवाजों को गदार कहने लगे इसलिए मैं कहता हूँ कि ये नागरिक होने का testing time है इमतहान का वक्त है जब मीडिया ही citizen के खिलाफ हो जाए तो फिर citizen का मीडिया बनना ही लाजमी है पर जानते हुए कि state control की इस दोर में citizen और citizen journalism दोनों के खत्रे बहुत बड़े हो गए हैं तो सफलता बहुत दूर नजर आती है उसके लिए state के भीतर से information सूचना हासिल करने के दरवाजे पुरी तरह बंद है में इस्ट्री मीडिया citizen journalism में cost cutting और propaganda का scope बड़ाना चाहता है और इसके लिए उसका सरकार का PR होना बहुत जरूरी है citizen journalism सड़क पर संघर्ष कर रहा है कि कैसे वो जनता की support पर सरकार और विग्यापनों के जाल से बाहर रह सके अभी सफलता बहुत दूर है भारत का में इस्ट्री मीडिया पढ़े लिखे नागरिकों को दिन रात post illiterate फिर से गहर साक्षर बनाने में लगा है वो अंध विश्वाथ से घिरे नागरिकों को सचेत और सतर्क समर्थ नागरिक बनाने का प्रयास छोड़ चुआ है जिसका जना देश संविधान ने देश के हर नागरिक को और देश की हर सरकारों और संस्थाओं को दिया है अंधर आश्ट्रवाद और सामप्रदाइक्ता उसके सिलिबस का हिस्सा है ये स्टेट के नेरेटिव को पवित्र सूचना मानने लगा है अगर आप इस मीडिया के जरीए किसी डिमोक्रिसी को समझने का प्रयास करेंगे तो एक ऐसे लोगतंत्र की तस्वीर बनाता है जहां सारी सुचनाओं का रंग अब एक हो गया है उसका सियासी रंग भी एक हो गया है और उसका एक रंग है जूट यह रंग सत्त के रंग से मेल खाता है कई सौ चैनल हैं मगर सारे चैनलों पर एक ही अंदाज में एक ही प्रकार की सूचना और डिबेट है एक तरह से सवाल फ्रेम किये जा रहे हैं कि सूचना के नाम पर धारना फैलाई जा सके information में धारना ही सूचना है perception is the new information जिसमें हर दिन नागरिकों को डराया जा रहा है अगर आपको गलत सूचनाओं से भर दिया जाए तो आप डरें ना भी तो भी आप एक कमजूर नागरिक बन रहे हैं आपका मेंस्ट्रिम मीडिया आपको बुजल बना रहा है आपको भीड बना रहा है आपके बीच अच उरक्षा पैदा कर रहा है कि बोलने पर आपके अधिकार ले लिए जाएंगे जिस तरह से उन्हें एंटी नेशनल कहा जा रहा है आपको भी एंटी नेशनल कहा जाएगा और उसके खत्रे फिर बड़े हो जाएगे इस में इस्ट्रिम मीडिया के लिए विपक्ष पोजिशन एक गंदा शब्द है गाली है वो हमेशा विपक्ष पर हमले करता है और सरकार की खुशामत करता है जब में इस्ट्रिम मीडिया में विपक्ष और सहमती गाली बन जाए तब असली संकट नागरिकों पर ही आएगा दुर्भागे से इस काम में निउस चैनलों की आवाज सबसे करकश और उंची है एंकर अब बोलता नहीं है चीखता है ललकारता है भारत में कुछ बहुत कुछ शांदार है मेरे देश में एक महान देश है इसकी उपलब्धियां आज भी दुनिया के सामने नजीर हैं लेकिन इसके मेन स्ट्रिम और टीवी मीडिया का जादतर हिस्सा गटर हो गया है भारत के नागरिकों में लोकतंत्र का जजबा बहुत खूब है लेकिन न्यूस चैनलों का मीडिया उस जजबे को हर रात कुछलने आ जाता है लाखो नौजवान लाखो सधारन लोग अपनी अपनी मागों को लेकर हर दिन प्रदर्शन करते हैं लाठियां खाते हैं और सबूत दे रहे हैं कि लोकतंत्र बिलकुल जिन्दा है फलफुल रहा है मगर मेंस्ट्र मीडिया उनकी परवाह नहीं करता है भारत में शाम तो सूरज डूबने से होती है लेकिन रात का अंधेरा नियूस चैनलों की खबरों से होता है भारत में लोगों के बीच लोकतंत्र जिन्दा है हर दिन सरकार के खिलाब जुरदार प्रदर्शन हो रहे है मगर मीडिया अब इन प्रदर्शनों की स्क्रीनिंग करने लगा है उसमें से लोगों को ढून रहा है बताने के लिए कि यहां जमा हुए लोग एंटी नेशनल है यह लोगों के लिए खत्रे की घंटी है आज नहीं तो दस साल बाद मेरी हर बात को याद करेंगे इनकी अब खबरे नहीं बनती मीडिया के लिए इनका प्रदर्शन एक फालतू काम है मगर डिमोंस्ट्रेशन के बगार कोई भी डिमोक्रिसी डिमोक्रिसी नहीं हो सकती प्रदर्शनों के बिना कोई लोगतंत्र लोगतंत्र नहीं हो सकता कभी होगा भी नहीं इन प्रदर्शनों में शामिल लाखो लोग अब खुद से अपना वीडियो बनाने लगे हैं फोन से बनाए गए उस वीडियो में खुद ही रिपोर्टर बन जाते हैं और घटा इस थलका बेवरा देने लगते हैं बताने लगते हैं कि ये रेलवे की फैक्टरी है ये फैक्टरी शायद प्राइविटाइज होगी और सरकार इसे बंद करना चाहती हम प्रदेशन पर निकले हैं और यहां पर कोई मीडिया नहीं आया है जिसे बाद में प्रदेशन में आये लोगों को इस वीडियो को वाटसअब के जरीए फॉरवर्ड किया जाता है इन्फॉर्मेशन का मीडिया उन्हें जिस नागरिकता का पाट पढ़ा रहा है आज का मीडिया उन्हें जिस नागरिकता का पाट पढ़ा रहा है उसमें नागरिक का मतलब यह नहीं कि वो सरकार के खिलाब नारे बाजी करें इसलिए नागरिक अपने होने का मतलब बचाए रखने के लिए WhatsApp ग्रूप के लिए वीडियो बनाने लगता है जो उस प्रदर्शन में आया होता है आंदुलन करने वाले citizen journalism करने लगते हैं अपना वीडियो बना कर YouTube पर डालने लगते हैं जब state और media एक होकर citizen को control करने लगे तब क्या कोई citizen journalist के रूप में act कर सकता है citizen बने रहने और उसके अधिकारों को exercise करने के लिए ecosystem भी उसी democracy को provide कराना होता है अगर court, police और media hostile हो जाए, विरोधी हो जाए फिर society का वो हिस्सा जो state बन चुका है state का समर्थक हो चुका है आपको exclude, बहिश्कृत करने लगे तो हर तरह से निहत्था होकर एक आमनागरिक किस तरह से किस हद तक लड़ सकता है यह हम सब को सोचना है पूरी दुनिया को सोचना है क्योंकि यह पूरी दुनिया में हो रहा है अच्छी बात यह है कि पूरी दुनिया में लड़ने वाले लोग अभी है मुझे हर दिन वाटसब पे पांच सौ से हजार मेसेज आते हैं कभी कभी यह संख्यास जादा भी होती है हर दूसरे मेसेज में लोग अपनी समस्या के साथ पत्रकारिता का मतलब भी लिखते हैं में इस्ट्रीम नियूज मीडिया के लोग भले ही पत्रकारिता की परिभाशा भूल गए हो लेकिन जनता को याद है कि पत्रकारिता की परिभाशा क्या है जब भी मैं अपने वाटसब को खोलता हूँ बारों लोगों की सूचना को देखने में ही उलग जाता हूं, इसलिए मैं अपने वाटसेप को पबलिक न्यूज रूम कहता हूं, देश बर में मेरे नंबर को ट्रोल ने वाइरल किया, लोगों तक पहुंचाया, कि मुझे गाली दी जाए, मुझे धंकियां दी जाए, मेरी म पास, इस मीडिया के माध्यमों की बहुलता के दौर में भी दबा दी गई है, अपनी और अपने इलाके की खबरों को लेकर आए, ये वो खबरे हैं, जो न्यूज चैनलों की परिभाशा के हिसाब से खत्म हो चुकी हैं, मगर उन्ही चैनलों को देखने वाले ये लोग, ज जाटूकार कौन है, पत्रकार कौन है, उनके जहन से पत्रकारिता का मतलब अभी भी समाप नहीं हुआ है, बलकि वो समझ अभी भी क्लासिक के तौर पर बची हुई है, जब रूलिंग पार्टी के सदस्यों ने, रूलिंग पार्टी ने मेरे शो प्राइम टाइम का बहिश और ये लोग रूलिंग पार्टी के भी समर्थक थे, जिस मेण स्ट्रीम मीडिया ने सिटिजन जर्निर्संब के नाम पर जर्निर्निर्सम और सत्ता के खिलाब बोलने वाले तक को आउट्टसूर्स कर दिया था, जिसमें के लोगों के बीच मीडिया का भर्म तो बना रहे, सि उसके पत्रकारों को, मेनिस्ट्री मीडिया के पत्रकारों को सिटिजन जर्नलिस्ट बनना पड़ेगा ताकि लोग सिटिजन बन सकें, जिनका काम पत्रकार होना है, वो पत्रकार बन सकें ठीक उसी समय में जब न्यूस चैनलों से आम लोग गायब कर दिये गए और उन पर डिबेट शो के जरिए पॉलिटिकल एजेंडा थोपा जाने लगा, एक तरह के नेरेटिव से बहस से लोगों को घेरा जाने लगा, उसी समय में लोग इस घेरे को तोड़ने का प्रयास भी कर रहे हैं गालियों और धमकियों के बीच ऐसे मैसेज की स्रिंकला और संख्या बढ़ने लगी है जिन में लोग सरकार से डिमांड कर रहे हैं मैं लोगों की समस्याओं से अब ट्रोल किया जाने लगा हूँ और इसका मुझे सुखद एसास है क्या आप नहीं बोलेंगे क्या आप सरकार से डरते हैं ये आवाज उनके लिखे हुए हर मेसेज से आती है मैंने उन्हें सुनना शुरू कर दिया प्राइम टाइम का मिज़ाज नेचर बदल गया हजारों नौजवानों के मेसे जाने लगे कि सिंट्रल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट सरकारी नौकरी की परिक्षा दो से तीन साल में भी पूरी नहीं करती है जिन परिक्षाओं के result आ जाते हैं, उनमें भी appointment लेटर जारी नहीं करती है अगर मैं सारी परिक्षाओं में शामिल नौजवानों की संख्या का हिसाब लगाओं तो result का इंतजार कर रहे नौजवानों की संख्या करोडों में जा सकती है प्राइम टाइम के जॉब सीरीज का असर होने लगा और देखते ही देखते कई परिक्षाओं के रिजल्ट भी निकले अपॉइंट्मेंट लेटर भी मिला लेकिं उससे भी कहीं जादा संख्या में परिक्षाओं के रिजल्ट आस तक नहीं निकले सरकारों को कोई फर्क ही नहीं पड़ा जिस स्टेट से मैं आता हूँ बिहार वहां 2014 की परिक्षा का परिणाम 2018 तक नहीं आया था बस मेरा वाटसअप नंबर पबलिक निउस रूम में बदल गया सरकार और पार्टी सिस्टम में जब मेरे सीक्रेट सोर्स किनारा करने लगे मुझसे बात करने में खबरे देने में तब पबलिक मेरे लिए उपन सोर्स बन गई मुझे खबरे देने लगी प्राइम टाइम अक्सर लोगों के भीजे गए मेसेज के अधार पर बनने लगा है ये वाटसअप ग्रूप का रिवर्स इस्तमाल है एक तरफ राजनितिक दल का आईटी सेल लाखों की संख्या में सांप्रादाइकता और जिनोफोबिया अंदरास्टरवाद फैलाने वाले मेसेज भीज रहा है और मेरे नमबर के साथ कि इन्हें इस तरह से गाली दी जाए तो दूसरी तरफ से असली खबरों के मेसेज मुझे उन्ही नमबर से पहुँच रहे है मेरा नियूज रूम एन्डी टीवी के नियूज रूम से शिफ्ट होकर लोगों के बीच चला गया है यही भारत के लोगतंत्र की उमीद है क्योंकि इन्होंने ना तो सरकार से उमीद छोड़ी है और ना ही सरकार से सवाल करने का रास्ता भी पुरी तरह से बंद किया है तभी तो वो मेनिस्ट्री मीडिया में अपने लिए एक छोटी सी खिड़की ढून रहे हैं और टीचर की संख्या मुझे भेज रहे थे दस हजार चात्रों पर दस बीस शिक्षक भी नहीं हैं बिहार के कॉलेज में मैं वहां तक कभी नहीं पहुँच पाता लेकिन लोग उस कॉलेज की पूरी जानकारी के साथ मुझे तक पहुँच चुके थे और वो दुनिया तक जा चुकी थी मीडिया जिस दौर में स्टेट के हिसाब से सिटिजन को डिफाइन कर रहा है इस दौर में इसी दौर में सिटिजन अपने हिसाब से मुझे डिफाइन कर रहा है जैसा वो खुद है वैसा मुझे बनाना चाहता है डिमोक्रिसी में उम्मीदों के कैक्टस के फूल, उम्मीदों के कैक्टस खील रहे हैं मुझे चंडीगड की उस लड़की का मेसेज अभी याद है वो प्राइम टाइम देख रहे थी तो उसके पिता ने टीवी बंद कर दिया उसने अपने पिता की बात नहीं मानी और प्राइम टाइम देखा वो भारत के लोक तंत्र की शांदार नागरिक है जब तक वो लड़की है लोक तंत्र अपनी चुनोतियों को पार कर लेगा उन बहुत से लोगों का जिक्र करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे पहले ट्रोल किया गालियां दी मगर बाद में खुद से लिखकर माफी मांगी अफसुस जाहिए अगर मुझे लाखो गालियां आई हैं तो मेरे पास ऐसे हजारों मेसेज भी आये हैं जिसमें लोगों ने माफी मांगी है महरास्टर के उस लड़के का मेसेज याद है जो अपने दुकान पर टीवी पर चल रहे नफरत वाले डिबेट से घबरा उटता है और अकेले कहीं जाकर जहां समान रखे होते हैं गोदाम में पैट जाता है जब वो घर में मेरा शो चलाता है तो उसके पिता और भाई बंद कर देते हैं कि मैं देश दुरूई हूँ में इस्टिम मीडिया और आईटी सेल ने मेरे खिलाफ ये कैमपेंग चलाया है बहुत से ऐसे लोग हैं जिन तक इस तरह के मेसेज हर दिन पहुँचाया जा रहे हैं आप समझ सकते हैं कि इस तरह के कैमपेंग से घर घर में स्क्रीनिंग होने लगी है लोग आईटी सेल का काम करने लगे हैं कि पिता अपने बेटी को प्राइम टाइम देखने से रोकता है और भाई अपने छोटे भाई को लेकिन फिर भी उन्हीं घरों में लोग बोल रहे हैं, देख रहे हैं इसका मतलब यह है कि लोक तंत्र में अभी भी जिन्दा दिल लोग बाकी हैं यह मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आज सिटिजन जर्नलिस्ट होने के लिए आपको स्टेट और स्टेट की तरफ बरताओ करने वाले सिटिजन से भी जूझना होगा जो बड़ा भाई, छोटे भाई को टीवी नहीं देखने दे रहा है, जो पिता अपने बेटी को प्राइम टाइम नहीं देखने दे रहा है वो स्टेट की तरफ बरताओ करने वाला सिटिजन घर में पैदा हो गया है यही डरने वाली बात है चुनौती सिर्फ स्टेट नहीं है, राजजी नहीं है, राजजी जैसे होच के लोग भी है, सामप्रदाइक्ता से लैस, अंदर रास्टरवात्स, और गलत सुचनाओं से लैस, भीड के बीच दूसरे नागरिक भी डर जाते हैं, जो सरकार के समर्थक होते हैं, जो उन पार्टियों के समर्थक होते हैं, उनका जोखिम काफी बढ़ गया है आपको अपने मोबाइल पर यह message देख कर घर से निकलना होता है कि message कर देने वाला आज मुझे लिंच कर देना चाहता है, जो और यह हत्या कर देना चाहता है कि वो लिख कर मेसेज भीजता है कि मुझे आज लिंच कर दिया जाएगा, मार दिया जाएगा, भीड के द्वारा घेर कर, उसे डर नहीं है कानून का क्योंकि उसे भरोसा हो गया है कि सरकार का सिस्टम उसका साथ देगा, मेरा नहीं, इसलिए आप देखेंगे कि यूपी के ए रोप लगा दिये गए, आज का सिटिजन बहुत दबाव में है, उसके सामने चुरौती है कि वो इस मीडिया से कैसे लड़े जो दिन रात उसी के नाम पर अपना धंदा करता है, हम इस मोड पर हैं जहां लोगों को सरकार तक पहुँचने के लिए मीडिया के बैरिकेड से लड़ना है, वरना उसकी आवाज वाटस अप के इन बॉक्स में घूमती रह जाएगी, पहले लोगों को नागरिक बनना होगा, फिर स्टेट को बताना होगा, कि उसका एक काम यह भी है कि वो हमारी नागरिकता के जरूरी तत्वों के लिए, सबसे जरूरी निर्भिकता के माहौल को बनाए रखे, स्टेट को क्वेश्चन करने का माहौल बनाने की जिम्मेदारी भी सरकार की होती है, एक सरकार का मुल्यांकन आप तभी कर सकते हैं, जब उसके दोर में मीडिया स्वतंत्र हो, इन्फॉर्मेशन के बाद, अब अगला अटैक इतिहास पर हो रहा है, बलकि साथ साथ हो रहा है, जिससे हमें ताकत मिलती है, प्रेड़ना मिलती है, उसी इतिहास को छीना जा रहा है, आज मेंडिया के पतरकार बहुत डरे हुए हैं, और एक डरा हुआ पतरकार लोकतंत्र में मरा हुआ नागरिक पैदा करता है, आजादी के समय भी तो ऐसा ही था अंग्रेजों की हुकूमत थी बाल गंगा धर तिलक महात्मा गांधी डॉक्टर अंबेटकर गने शंकर विद्यार थी अंगीनित नाम हैं ये सब सिटिजन जर्निलिस्ट थे 1917 में चमपारन सत्यागरा के समय महात्मा गांधी ने कुछ दिनों के लिए प्रेस को आने से रोक दिया उन्हें पत्र लिखा कि आप चमपारन सत्यागरा से दूर रहें गांधी खुद किसानों से उनकी बात सुनने के लिए बैठ गए चंपारन में गांधी के आसपास पब्लिक वहां की गरीब जनता न्यूजरूम बना कर बैट गई आप उन तस्वीरों को देखिए कि एक एडिटर गांधी एडिटर की तरह मेस पर बैठे हैं और लोग जो हैं रिपूर्टर की तरह रोजाना की न्यूस मीटिंग में शामिल हैं वो अपनी शकायतें प्रमान के साथ गांधी जी को बताने लगी वहां की जनता उसके बाद उसी के बाद भारत की अज़ादी की लड़ाई का इतिहास बदल गया जो आपके सामने है जिसका नतीजा मैं ऐसे किसी दोर या देश को नहीं जानता जो खबरों के बगार धड़क सकता है जिन्दा रह सकता है किसी भी देश को जिन्दा दिल होने के लिए सुचनाओं की प्रमानिकता बहुत जरूरी है सुचनाओं सही और प्रमानिक नहीं होंगी तो नागरिक बदहवास हो जाएगा इसलिए एक बार फिर से सिटिजन जनरिलिजम की जरूरत तेज हो गई है वो सिटिजन जनरिलिजम जो मेनिस्ट्रिम मीडिया की कारोबारी स्ट्रेटीजी से अलग है इस हताशा की स्थिती में भी इस स्थिती में भी आज भी कई लोग इस गैप को भर रहे हैं कॉमेडी कर रहे हैं individual YouTube कर रहे हैं ताकि सिटिजन जनरिलिजम के essence को उसके भाव को जिन्दा रखा जा सके उनकी ताकत का असर ये है कि भारत के लोक तंत्र में अभी भी सब कुछ एक तरफा नहीं हुआ है मेनिस्ट्री मीडिया एक तरफा हो गया है जनता सूचना के शेत्र में अपने स्पेस अपनी जगह बनाने की लड़ाई आज भी लड़ रही है और कल भी वो लड़ेगी भले ही वो अब जीत नहीं पाएगी महात्मा गांधी ने 12 अपरैल 1947 की प्रारतना सभा में अखबारों को लेकर एक बात कही थी आज के डिवाईसिव मीडिया के लिए दो धर्मों के बीच लड़ाने वाले मुख्यधारा की मीडिया के लिए गांधी के प्रवच्चन काम आ सकते हैं गांधी ने एक बड़े अखबार के बारे में कहा जिसमें खबर छपी थी कि कॉंग्रेस की वरकिंग कमीटी में अब गांधी की कोई नहीं सुनता है गांधी ने कहा था कि यदि अखबार दुरुस्त नहीं रहेंगे तो फिर हिंदुस्तान की आज़ादी किस काम की दो रदू गांधी ने कहा था कि यदि अखबार दुरुस्त नहीं रहेंगे तो फिर हिंदुस्तान की आज़ादी किस काम की आज अखवार ढर गए हैं वे अपनी आलोचना को वो नागरिकों की आलोचना को देश की आलोचना बना देते हैं जबकि मैं में इस्ट्रि मीडिया और खासकर निउस चैनलों की आलोचना अपने इस महान देश के हित में ही कर रहा हूं मैंने कहा कि इसकी उपलब्दिया शांदार है मगर मुख्यधारा का मीडिया गटर हो गया है गांधी ने कहा था 12 अपरेल 1927 को कि आप इन निकम में अखबारों को फेक दें कुछ खबर सुननी हो तो एक दूसरे से पूछ लें अगर पढ़ना ही चाहें तो सोच समझकर अखबार चुन लें जो हिंदुस्तान वासियों की सिवा के लिए चलाय जा रहे हो जो हिंदू और मुसल्मान को मिलकर रहना सिखाते हो भारत के अखबारों और चैनलों में हिंदू मुसल्मान को लड़ाने भड़काने की पत्रकारिता हो रही है गांधी आज होते तो यही कहते जो उन्होंने 12 अप्रैल 1947 को कहा था जिसे मैं आज दोहरा रहा हूँ दूसरे शब्दों में कि इन न्यूस चैनलों को देखना बंद कर दीजिए यह आपके और इस महान भारत के लोकतंतर की हत्या करने का दैनिक अभ्यास कर रहे हैं आज बड़े पैमाने पर सिटिजन जर्णलिस्ट की जरूरत है लेकिन उससे भी ज़्यादा जरूरत है सिटिजन के डिमोक्रेटिक होने की उसके नागरिक होने की मैं एंडी टीवी के करोडो दर्शकों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी बात को सुना, समझा, आलोशनाएं की और बहुत गोर किया उन्होंने बहुत मुश्किल परिस्थितियों में मेरा साथ दिया है ये पुरसकार, ये सम्मान, उन्हीं करोडो दर्शकों का है मैं आज एंडी टीवी के सभी सहयोगियों को याद करना चाहता हूँ डॉक्टर प्रणाय रॉय और अदिकार रॉय को भी याद करना चाहता हूँ कि मेरे बोलने से उन्हें कितनी परिशानियां उठानी पड़ रही है और मालूम नहीं इस भाशन के खत्म होते होते कोई दूसरी F.I.R. उनका इंतजार कर रहा होगा मैं हिंदी का पत्रकार हूँ मगर मराठी, मल्यालम, गुजराती, बांगला, भाशी दर्शकों ने जो मुझे प्यार दिया है जो वहां के अखवारों ने इस सम्मान के मिलने के बाद लिखा है मैं उसका आभारी हूँ मुझे भारत के नागरी को ने बनाया है मेरे इतिहास के अखवारों में मैं अपने इतिहास के स्च्रेश्ट सिक्षक को हमेशा याद करता हूँ कि मुझे दुनिया के बहतरी इतिहासकारों ने पढ़ाया है मेरे आदर्श, अनुपम मिश्र याद आ रहे हैं, जो मनिला, चंडी, प्रसाद, भट जी के साथ आये थे अनुपम जी बहुत ही याद आते हैं मेरा दोस्त यहाँ नहीं है जो NDTV के बाहर के दोस्त हैं, चंद दोस्त हैं मैं उन सब को भी यहाँ से बैठ कर याद कर रहा हूँ यहां मेरी पत्नी बैठी हैं मेरी जीवन साथी, मेरी दोस्त और मेरी बेटियां मैं नौइना के पीछे चल कर यहां तक पहुँचा हूँ कावे लिस्त्रियों के पीछे हमेशा चला कीजिए, आगे नहीं अच्छा नागरिक बना कीजिए, इस वक्त की बहुत जरूरत है, ना सिर्फ भारत में प्राकिस्तान में मियानमार में, बंगला देश में श्री लंका में, नेपाल में और दुनिया के तमाम मुलकों में धन्यवाद, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया रेमान मेकस्ते से अवाड फांडिशन का बहुत शुक्रिया, जिन्होंने मुझे बोलने के लिए मन चुपलत कराया जाहिन